हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का VIDHAN LAW CLASSES के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं अधिवक्ता पंकज सेन और आज हम बात करने वाले हैं अपने इस वीडियो पर कि MPCJ की क्वालिफिकेशन पर सुप्रीम कोर्ट का क्या निर्णय आया है। आज माननीय सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष एक एसएलपी लगी हुई थी जिस पर निर्णय होना था, जिसका नंबर है, मैं आपको बता देता हूँ, चौदह तीन सौ बयासी बटांक दो हज़ार चौबीस, one four three double two दो हज़ार चौबीस। इस एसएलपी पर आज माननीय सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय आया है, जिसमें ओबीसी के क्राइटेरिया को लेकर माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने अपना निर्णय दिया है और कहा है कि ये जो सत्तर परसेंट और तीन वर्ष की वकालत का अनुभव है मध्य प्रदेश सिविल जज के eligibility क्राइटेरिया पर, यह इसको सही ठहराते हुए माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया है। हम यदि बात करें तो मलीमथ साहब जब हमारे चीफ जस्टिस महोदय थे मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के, तब से यह सब eligibility क्राइटेरिया को लेकर इशूज़ उठते रहे हैं, पिटीशनें लगती नहीं हैं, माननीय सर्वोच्च न्यायालय में पिटीशन लगती रही हैं। उस पर आज ओबीसी के फेवर में एक जो पिटीशन लगी थी, एसएलपी लगी थी माननीय सर्वोच्च न्यायालय में, उस पर अपना निर्णय आ चुका है और डिसाइड कर दिया गया है कि ओबीसी के लिए जो eligibility क्राइटेरिया होगा मध्य प्रदेश जुडिशरी में, वह क्राइटेरिया डिसाइड कर दिया गया है और कहा गया है कि सत्तर प्रतिशत और तीन वर्ष का वकालत का अनुभव अनुभव अनिवार्य कर दिया गया है मध्य प्रदेश जुडिशरी के लिए। तो अब जो भी हमारे इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर विद्यार्थी जुड़े हुए हैं, जो एमपी जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं और ओबीसी बैकग्राउंड से आते हैं, उनके लिए भी सत्तर प्रतिशत और तीन वर्ष का वकालत का अनुभव अनिवार्य रूप से लागू हो गया है। इसके पहले जब हम बात करें तो माननीय मलीमथ साहब जब हमारे चीफ मजिस्ट चीफ जुडिशियल थे मध्य प्रदेश के, तब सीजेआई थे जब मध्य प्रदेश के, तब एक पिटीशन लगी हुई थी, उस पर ज़रूर उन्होंने ऑर्डर किया था कि पचपन परसेंट, लेकिन अब उसको भी हटा के यही डिसाइड किया गया है कि सत्तर परसेंट और तीन वर्ष का वकालत का अनुभव अनिवार्य है ओबीसी एवं जनरल के बच्चों के लिए। तो अब मध्य प्रदेश जुडिशियल में फॉर्म जुडिशरी में जाने के लिए आप सभी को तीन वर्ष का वकालत का अनुभव या फिर सत्तर परसेंट अनिवार्य कर दिया गया है। जुड़े रहें हमारे VIDHAN LAW CLASSES के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर और ऐसी ही अन्य जानकारी के लिए जुड़े रहें हमारे साथ। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ऐसी हम अन्य जानकारी और अन्य नोटिफिकेशन आने पर या फिर अन्य किसी भी निर्णय आने पर आपको जानकारी देते रहेंगे। Thank you.